हेलो, आज की क्लास में आपका स्वागत है, आजम स्टडी करेंगे बहुती एक इंपोर्टेंट प्रेक्टिकल टोपिक के बारे में और वो है कि सबसे इंटर एक्शन प्लान कैसे बनाएं इस लेक्चर को आप हिंदी में देख रहे हैं, यदि इसी टोपिक को आप इंग्लिश में स्टडी करना चाहती हैं तो आई बटन पे क्लिक करें, वहां से आपको इंग्लिश लेक्चर का लिंक भी लेगा, या आप डिरेक्ट चैनल को विजिट करके भी अपना वीडियो कर सकते हैं, सबसेंटर एक्षिन प्लान क्या है, सबसेंटर एक्षिन प्लान हर एक स्वास्ते उटके अंदर पर काम करने का बहुत ही महतोपूल टूल है, यह प्रतेक उप स्वास्ते के अंदर के अंतरगत, जो भी जितने भी काम हैं, उन सब के लिए जो भी प्लान की गई लिंगतीवीदियां, उसकी जानकारी प्रदान करता है. और उपकेहंदे द्वारा एक विशे साउधी में प्रदान की जाने वाली सभी सेवाओं का आंकलन भी इसमें किया जाता है सबसेंटर एक्षिन प्लान को एक लिखित दस्तावेज की रूप में परिवाशित किया जाता है जिसमें एक निश्चित समय सीमा में की जाने वाली सभी कित्ती विदियों की जानकारी होती है और प्रतियक कारे लिए क्या संसाधनी उज़ के जाएंगे, क्या समय सारणी होगी और किस जगह पर वो एक्टिविटी पर्फॉर्म की जाएगी उसकी पूरी जानकारी इस एक्षिन प्लान में होती है तो अब एक्षिन प्लान बनाएंगे कैसे हैं तो इसकी शिरुवात हम करते हैं मैप सबसे पहले हम पूरे एडिया का मैप बनाएंगे हर गाउं का मैप बनाएंगे जो हमारी सब सेंटर के अंतरगत आती है और उसमें प्रते एक जो approach road है, जो main road है और गाउं के जो important places हैं चाहे वो government offices हो, schools हो, कोई समुदाइक भावन हो, उन समको पुजास्ता लोग हो, कोई मंदिर, मस्जिद, चर्ज, गुर्द्वारा, उनको हम उसमें शो करते हैं, ताकि पता रहे कि हमें किस प्रकारवों सड़के जा रही हैं, और कितना एरिया हमारा cover उसमें हो रहा है, उसके हम मीटिंग्स भी conduct करते हैं, मीटिंग्स स्टाफ के बीच में, जो health team है, उसकी मीटिंग कर सकते हैं, community के जो influencers हैं, जो neta हैं, जो community में बना परभाव रखते हैं, उनके साथ हम उलगाद कर सकते हैं, पंचायत, सरपंच, उनके साथ, और जो special groups हैं, महिला मंडल से हैं, उनके और आशाज हैं, अंगन बाड़ी हैं, उनके साथ हम मीटिंग करते हैं, और उनका suggestions लेते हैं, हमारे इस प्लान के बारे में, जो बना रहे हैं तो आपका क्या suggestions उसमें रहेगा, इसके इलवा, high risk group की identification के जाती है, उस जो भी समुझ हैं, उससे क्या है, जो भी हम सेवाएं प जरूत के अनुसार, जो fact, need होती है, उसके अनुसार हम हर एक एरिया की priority setting करते हैं, हर एक service की priority setting करते हैं, कि उन्ची service किस एरिया में, कितनी मात्रा में चली, कितनी समय तक सही, उसके बाद आता है हमारा form 1, जो data जो हमने collect किया है, उसको form में fill करना, इसमें बहुत सारी जान country में अलगलग हो सकता है, बड़, basic requirement है वो नदबक्सें, जैसे सबसे पहले journal information इसमें भरते हैं, जिसमें आ सकता है कि कौन से year के लिए हम सब ये action plan बना रहे हैं, कौन से state में है, population of subcenter की क्या है, किस पहसी से वो जुड़ा हुआ है, birth rate कितनी है state या district की, subcenter का नाम, total number जो eligible couple है फुरे subcenter में, और number of villages, कितने villages हमारी subcenter में आते हैं, इसके बाद आता है कि consultations, जो अभी हमने बताया है कि meeting करनी होगी, तो कहां कहां कितनी कितनी meeting की, इस action plan के लिए हो सारह हम इसमें लिखते हैं, जैसे सबसे पहले है, यह आया कि pancayat या health committee के members है pancayat के, उन से कितनी meeting ह हुई उनका date, फिर आशा और आगनवाडी workers के साथ कितनी meeting की, उनकी date, महिला स्वास्ते संग के साथ meeting हुई तो उसकी date, कितनी meetings हुई, उनकी dates, और यदि house was, बिस इस पर हमने families से मुलाकात की action plan के बारे में suggestion लेने के लिए, तो वो भी हम consultation numbers और date हम इसमें fill करते हैं, उसके बाद आता है, कि जो services दी जानी है, उसके बारे में estimation, तो इसमें दो column, तीन column होते हैं, ये तो service, एक previous year में कितना number था, और current year में जो हमने estimate किया है, वो कितना होता, वो यहां बढ़ते हैं, for example, जैसे first column है कि ENC cases registered करने, तो previous year कितनी हुए, और अब expected कितनी, इसमें high risk pregnancy कितनी ह और अब कितनी हो सकती है, फिर tetanus vaccination, tetanus 1 कितना लगे थे, tetanus 2 कितने लगे थे, और booster कितने लगे थे, और इस year में कितनी लगने estimated है, कितनी mothers को हमने iron folic acid prophylaxis के रूप में दी, 100 tablets, previous year और current year, और कितनी women जो एनेमिया के लिए थी उनको treat किया, मतलब जिनको हमने 200 tablets दी हो कित इनको double iron tablet देते हैं, तो यहां पर उनका number पिछले साल का, और यहां current year, इसी प्रकार deliveries, ANM या LHV के दोरा कितने deliveries हुई, और इस year में कितनी होने के समभवना है, और train birth attendant के दोरा कितनी deliveries हुई, और कितनी इस year में हो सकती, तो सारे record हमें पिछले years के लिए लिखने होते हैं, औ current year के estimated लिखने होते हैं, ऐसी प्रकार, रेफर, जो high risk pregnancy है, इतने को और ने रेफर किया, sick newborn यदि रेफर किये हैं, तो उनका number, और expected जो number होगा वो यहां पर, और जो MTP के लिए रेफर की गई है, mothers, उनका लिए हम TTIDs में डालते हैं, फिर आता है STI, RTI, जो sexual transmitted disease or reproductive tract, जो infections है उनको कितना detect किया गया, रेफर किया गया, वो previous year का, current year का भी, इस प्रकार जो immunization है, infants का, immunization में जैसे BCG है, वो previous year कितना था, वो इस year कितना हो सकता है, इस प्रकार pentavalent, OPV, IPV, rotavirus, measles, सब का record हम पिछले साल का लिखेंगे, और current estimated number लिखेंगे, उसके बाद, number of children immunized, MR, DPT, और booster, OPV का, DT, TT, और 16 year का TT, इस सारी detail हम इसमें फिल करते हैं, इसे प्रकार जो vitamin A की doses हैं, dose 1, dose 2, 3 to 5, IFA, pneumonia वाले कितने बच्चों को treat किया गया, कितनों को refer किया, डाइरिया वाले कितने बच्चों को वारे से treat किया, और कितनों को refer किया, और कितना affected है, यह सारी detail हम इस फों में, फिल करते हैं, इसके बाद आता है हमारा eligible couple का, permanent methods, कितने apply, जो use कर रहे हैं, एक बच्चे वाले, जिन्हों ने दो बच्चों पे करवाया वो, उनका number, और जिन्हों ने टीन प्लस पे करवाया उनका number, यह सारी detail हम यहां भरेंगे, eligible couple जो temporary method यूज़ करते हैं, जैसे condom, oral pills, copper theory, इसके अलावा जो भी उस एरिया में यूज़ किये जाते हैं, सब के नाम यहां लिखेंगे, और यहां उनके number लिखेंगे, अब आता है कि जो estimation करते हैं, उसके क्या system होते हैं, तो इसके लिए कुछ formula होते हैं, for example, यदि हमें हम लिखेंगे, जो हमने survey किया, तो total population कितना है, और हमारे area का birth rate कितना है, उसको हम multiply करेंगे, और divide करते हैं, worth 1000 से, तो हमारे पास number of pregnancy आजाएंगी, for example, अलिहां बनी हैं हमारे population हमारे सब सेंटर की 5000 है, और birth rate हमारे area का 30 है, तो इस formula से हम इसको करेंगे, 5000 को 30 से multiply करेंगे, और divide करेंगे 1000 से, तो 1500 जो pregnancy है, वो आजे, अब आता है कि antinatal registration कितना होगा, तो antinatal registration में हम normally जो अमने अभी expected pregnancies निकाल ली हैं, उसमें wastage factor भी डालते हैं, wastage factor मतलब कोई abortion हो गया, कोई pregnancy होई नहीं, तो वो normally आता है 10% pregnancy का, तो pregnancy हमारे पास expected है, 150, उसका 10% निकाल लेंगे, तो 15 हो जाएगा, तो total antinatal zone cases registered हो सकते हैं, वो हो जाएगे, number of pregnancy plus wastage, तो dead suit plus 15, तो 165 हमारे पास expected होगी registration, उसके बाद हम आते हैं कि tetanus toxide की dose की ऐसे calculate करें, तो जितने ही मदर होगी, उतने ही tt के लगेंगे dose, और एक मदर को 2 tt के dose लगते हैं, तो 165 from 2 से multiply करेंगे, तो 330 dose हमें चाहिएंगे, उसके बाद आता है कि iron folic acid tablet का estimation कैसे करेंगे, अब iron folic का इसी tablet हर मदर को 100 दी जाने है, profile axis के लिए और enemy के लिए 200 दी जाने है, तो इसी system से हम calculate करेंगे, तो टोटल हमारे पास जो registered mother है वो 165 होंगे, 100 tablet उनको देंगे तो 16500 और जो एनिमिक हैं वो 50% average होती है, तो इसका मदलब 165 का यदि 50% करेंगे, तो 83 mothers एनिमिक होंगे, और उनको 100 tablet additional देंगे, तो 83 mother को 100 tablet additional देते हैं, तो 8300 tablet बोर हो जाएंगे, तो 8300 और 16500 टोटल 24800 tablet हमें एक साल में iron tolication की जुरूत पड़ेगी, इसी प्रकार high risk cases कितने हो सकते हैं, तो high risk cases normally जितना भी एनिमिक रेजिस्टर ट्रेशन है, उसका 15% estimate किया गया है, तो हमारे पास ANC 165 है, उसका यदि 15% निकालें, तो 25 हाज़त है, तो 25 high risk mothers होंगे, जि उसके बाद आता है कि, deliverage कितनी होंगे, तो deliverage का तो जो total pregnancy निकाले थी, उसी formula से निकाल सकते हैं, population of the area, और उसको multiply करेंगे birth rate से, और divide करेंगे 1000 से, तो 150 deliverage हो जाएंगे, उसके बाद है high risk children कितने होंगे, तो जितनी हमारी delivery हुई है, उसमें से 10% जो है, वो high risk कोरते हैं, त 150 का 10% निकालेंगे, तो 15 हो गया, तो 15 बच्चे high risk होंगे, जिनको reference की जुरूद, referral की जुरूद पड़ेगी, higher center पर, अब आता है कि, जो बच्चे होंगे, जिनको immunize करना है, infant, वो कितने होंगे, तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, कि जो IMR है, वो reduce करना होता है, तो date लाइव बर्त हुए, उसका 60 per 1000 infant mortality rate है, तो वो हो गया, 150 से इंटू 60, वो उसको 1000 से डिवाइड करती है, तो 9 आता है, तो 9 बच्चों की death हो सकती है, जो infant mortality rate इतनी है, तो 141 बच्चे complete immunization लेंगे, इसके हिसाब से हम vaccination का, जो requirement हो निकालते हैं, तो उसको कैसे निकालते हैं, क उसको multiply करते हैं, कि उस vaccine की dose total कितनी है, और wastage multiplication factor कितना है, एक्जामपल, यदि BCG और measles है, उनका अगर निकालना है, तो 141 बच्चे हैं, infant हैं, और एक ही dose लगती है, BCG की और measles की और इनका जो दोनों का wastage factor है, और 2 है, तो 282 हमें vaccine चाहिएंगे, पूरे साल में, इसी प्र 141 को multiply करेंगे, चार से, क्योंकि चार लोज जाएंगी, OPV1, OPV2, OPV3 और एक booster, तो और इनका जो wastage factor 1.33 है, तो 750 हमें OPV चाहिएंगी, और इसी formula से pentavalent चाहिएंगी 530, अब यह जो हमने complete किया, estimate भी कर दिया हर vaccine के बारे में, और total हमने लिख दिया, previous year कार और estimated, उसके बाद हम एक page का format बनाते हैं, जिसमें weekly action plan, monthly action plan और yearly action plan भी, एक page का formula बनाते हैं, format बनाते हैं, तो उसमें कैसे करते हैं, यह example में आपको दिखा रहा हूं, यह दि हमने monthly बनाया, तो इसमें सबसे पहले, यहां हम सब्सेंटर का नाम लिखेंगे, और month का नाम लिखेंगे, जैसे यह example हमने दिया है, March 2021, इधर weekdays लिखेंगे, और यहां जो box बनेगे, उनमें dates आ जाएगे, तो जैसे Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, और Monday को मार्च का जो था हो एक तारिक दी, तो एक, दो, तीन इसकार यह dates लिखेंगे हैं हमने, और हर Monday को हमारा home visit होता है, तो यहां हम लिखते हैंगे, जैसे village 1 का, A का, home visit यहां एकारी को हुआ, आठतारी को village B का हो जाएगा, पंदरा को village C का, फिर D का, E का, हर Tuesday को ANC क्लिनिक है सब सेंटर पर, तो यहां हमने ANC क्लिनिक यहां डाल दिया, Wednesday को यहां इम्मुनाइजेशन है, तो इम्मुनाइजेशन डाल दिया, ठीक है, यह भी सब स ठीक है, मिशन इंदर दूश केता है, तो वहां हर गाउं में, ANM जो जाती है, आश्या और आगरवाडी की साहिता से, एम्मुनाइजेशन केंप वहां लगाती है, आउट्रीज कारेकर हम जी बीजेश को बोल सकते हैं, तो यहां पर हम village wise लिखेंगेगी, किस डेट को कुन स में जा रही है, ठीक है, आउट्रीज विलेज 2, आउट्रीज विलेज C, ठीक है, A, B, C, अब यह D और E रहे गए, तो इंको हम फिर किसी दिन ले लेंगे, जैसे यहां हमने Saturday को ले लिया है, छे तारीको विलेज D और विलेज E, Friday हमने family planning program रखा है, activities अब की है, sub center पर, तो ह अगर कोई special meeting होनी है, तो उसको additional डाल सकते हैं, और report preparation करना है, तो एक डी हमने sub center पे report बनाने के लिए रख लिया, तो इसकार पूरे month की activities हमने यहां डाल दिया, इसे बगार यह week का बनाएंगे, तो पूरा week का detail डालेंगे, एक week का, उसमें उपर लिख देगे कुन सा week है, और पूरे year का भी इसी गारे एक format हम बना सकते हैं, तो यह एक sub centricion पार है, ऐसे ही important videos देखने के लिए आप YouTube चैनल विजिट कर सकते हैं, latest update के लिए Facebook पेज लाइक कर सकते हैं, और notes पनाने के लिए, ब्लोगर विजिट करना ना बूलें, जब आप ब्लोगर पी विजिट कर सकते हैं, फोरुक कर सकते हैं हुझे Twitter पर, Instagram पर, और Nursing Notes ग्रूप जोइन कर सकते हैं, तो आपकी support में हमेशा रहेंगे, MySupport, Student Support System के माध्यम से, धन्यवाद, आपका दिन शुगू.